चलिए स्टार्ट करते हैं सिंपल सा चैप्टर, हम इसको समझ लेते हैं तो हमारे लिए ज़्यादा आसानी होगा। और मैं इसे बहुत आसान शब्दों में बोलूँ ना, डेटर मैनेजमेंट, डेटर मैनेजमेंट सीख रहे हैं हम। डेटर मैनेजमेंट का मतलब, अब डेटर में सबसे बड़ी समस्या है, और इस चैप्टर में से थ्योरी आएगा। मैंने अभी तक बोला जितने चैप्टर में से प्रैक्टिकल तो आने के चांसेस हैं ही है, थ्योरी भी आएगा। अब समझिए हम इस चैप्टर में क्या सीखने वाले हैं, ये चैप्टर क्यों बना है, और इससे पिछले चैप्टर का कोई लेना देना नहीं है। एम की सबसे खास बात, पिछले चैप्टर का ज़्यादा लेना देना नहीं होता है, और इसमें तो खासकर कुछ नहीं है। एक ऑर्गेनाइजेशन है, इसने सेल्स किया। सर अगर इसने सेल्स किया तो दो तरीके से किया होगा, और एक क्या किया होगा इसने, जब क्रेडिट सेल्स करते हैं ना तो दिक्कत आती है। सर क्रेडिट सेल्स करते हैं तो क्या दिक्कत आती है कि हो सकता है आपका पैसा मिलेगा या नहीं मिलेगा, यानी मे बी पॉसिबल है आपका क्या हो जाए, बैड डेट्स हो जाए। साथ के साथ अगर आपने एक लाख रुपए का उधार बेचा है ना, तो इसको लेने में भी ना आपका खर्चा हो जाता है। सर अगर हमने किसी को उधार माल बेचा, लेने में कैसे खर्चा हो जाएगा? हम इस चैप्टर को जो पढ़ेंगे ना, आज के ज़माने से नहीं पढ़ेंगे, हम ट्रेडिशनल को ध्यान में रखेंगे थोड़ा सा। कहीं सोचो सर पैसा लेने में क्या फोन पे कर दिया आ गया पैसे, मान के चलो नया तो फोन पे है, यूपीआई नाम की कोई चीज़ नहीं है दुनिया में, ये मान के चलो। पहले के ज़माने में क्या होता था, अगर आपने किसी को बेचा है सामान, सबसे पहले तो एक राज्य से दूसरे राज्य का डील करना बहुत बड़ी बात, फिर पैसे लेने जाओ तो चेक वहां से लेने जाओ, आप चेक वहां से लेने जाओगे तो कैसे जाओगे, बाय ट्रेन जाओगे, एयर जाओगे, वो खर्चा अलग, वहां रुकने का खर्चा अलग, फिर वहां से आप चेक को लेके आओगे। सर चेक बैंक में नहीं डाल सकते हैं? बैंक में डाल सकते हैं, लेकिन फिर बैंकर के भी बहुत हायर चार्ज होते हैं बैंक में डालने के। पहले ऐसा नहीं था कि हर घर के पास एटीएम और एटीएम के अंदर ड्रॉप बॉक्स और ड्रॉप बॉक्स में डाल दिया। बैंकर क्या करते थे, जब चेक डालने वाला बॉक्स होता है ना, उसे लॉक बॉक्स बोला जाता है। क्वेश्चन आएगा, you understand by the lock box, lock box से क्या समझते हैं, थ्योरी आएगा आपका। तो लॉक बॉक्स क्या होता था, जिसके अंदर चेक डाला जाता था वो।
उस एरिए के आसपास का, मान लेते हैं कि एक एरिया है, इस एरिए के आसपास व्यापारी सभी मिल जाते थे और बैंकर को रिक्वेस्ट करते थे, भाई हम अपना बिजनेस कैसे चलाएंगे। तो बैंकर क्या करता था, एक लॉक बॉक्स लगा देता था सबके रिक्वेस्ट करने के बाद, और इस लॉक बॉक्स के ऊपर एक परसेंटेज कमीशन बांध देता था कि भाई जिसका भी चेक इसके अंदर आएगा उससे हम वन परसेंट कमीशन लेंगे। अब तो कोई भी कहीं भी डाल देता है, वो नहीं चल रहा। तो ये होता था लॉक बॉक्स। कुछ लोग इस लॉक बॉक्स से बचने के लिए क्या करते थे, एजेंट हुआ करते थे पहले। एजेंट बोलते थे हम आपका पैसा रिसीव करेंगे और आपके जगह तक पहुंचा देंगे, इसके बदले हम कमीशन लेंगे। यानी पहले उधार बेच दिया एक राज्य से दूसरे राज्य में, तो पैसे रिसीव करने में बड़े सारे खर्चे हो जाया करते थे। समझ रहे हो बात को? तो एक तो हमारा क्या है, डेटर मैनेजमेंट हम सीख रहे हैं, ठीक है सर। डेटर मैनेजमेंट से क्या सीख रहे हैं, हमें डेटर क्यों मैनेज करना पड़ रहा है, हमें यह पता चलना चाहिए। अगर हमने सेल्स किया है पांच करोड़ का, ठीक है, और पांच करोड़ में से हमारा दो करोड़ का कैश सेल्स है और तीन करोड़ का क्रेडिट सेल्स है, तो सही तो बोला सर आपने पांच करोड़, लेकिन मान लो तीन करोड़ में से पचास लाख रुपए, ऐसा हो नहीं सकता, मैं एग्जाम्पल ले रहा हूं, पचास लाख रुपए आपके खर्च हो गए, बैड डेट्स हो गए, बड़ी सारी चीजें हो गई, तो आपका जो सेल्स है ना वो कितने का माना जाएगा? यही तो माना जाएगा ना, क्योंकि आपके पास तो साढ़े चार ही आए भाई। आप पहले जो पाँच लाख पाँच लाख चिल्ला रहे थे वो पाँच लाख नहीं है, अब कितना है, साढ़े चार। और आपकी कॉस्टिंग जो लगी साढ़े चार को बनाने में, मान लेते हैं कि चार लाख, तो आपका प्रॉफिट कितना आया, पचास लाख का प्रॉफिट आया। बड़ी सिंपल सी बात है, हमारा प्रॉफिट आ गया जी पचास लाख। मैं बेसिक बेसिक बातें कर रहा हूं, अभी चैप्टर पे आएंगे बाद में। अब उधार में माल बेचना, मुझे जवाब दीजिएगा, नगद माल बेचना मुश्किल है या उधार? नगद बेचना मुश्किल है। अगर आप उधार माल बेचोगे ना तो जहां आपकी सेल दस रुपए की है वहां सेल आप पचास की कर दोगे। मेरा ये नहीं कह रहा दस वाला सामान पचास में बेचोगे, वॉल्यूम बढ़ जाएगा आपका। जहां पे आप एक दस यूनिट बेचते थे शायद पचास यूनिट बेचोगे। उधार में लेने वाले बड़े सारे लोग होते हैं, उधार में लेने वाले बड़े सारे लोग होते हैं जो कि उधार सेल करते हैं जब, तो वो लेने को तैयार हो जाते हैं, बाद में पैसे आ रहे हैं नहीं आ रहे। तो जब हमारा डेटर से ऐसे पैसे मिला करता था, हमारा चैप्टर क्या है, फाइनेंशियल नहीं, बुक क्या है, financial management. और जो हमारा मैनेजर होता है वो बहुत समझदार होना जरूरी है किसी भी बिजनेस के लिए। और इस मैनेजर को जो मालिक है ऑनर, एक रिस्पॉन्सिबिलिटी देता है, मैनेजर सुन, तुझे मेरी सेल्स बढ़ानी है, बदले में तुझे मिल जाएगा कमीशन। मैनेजर भी चालाक है, अंधाधुन उधार सेल बेच देगा, बोल देगा भाई तेरे को पैसे मत दियो, सेल तो कर ले, तू सामान तो खरीद ले। इसने सेल बढ़ा दिया और कमीशन भी ले लिया, नुकसान हो गया ऑनर का, है ना, हो जाएगा ऑनर का नुकसान तो, क्योंकि सबको ही बेच देगा। तो जो ऑनर है ना वो बोलता है कि भाई मुझे पॉलिसी बताओ आप कि आज मैं पांच करोड़ का सेल कर रहा हूं और आज के दिन मैं उधारी दे रहा हूं तीस दिन का लोगों को, अगर मैं पैंतालीस दिन का उधारी देना चालू करूं तो क्या वाकई मेरा सेल बढ़ेगा? आपको अभी मोहलत दिया जा रहा है कितने दिन का, तीस दिन में पैसे दे देना। अगर आपको मोहलत दे दिया जाए कि आप पैंतालीस दिन में पैसे देना तो आप सामान खरीदोगे? जैसे कि तीस दिन में पांच लोग खरीद रहे थे, पैंतालीस में शायद और पांच जुड़ जाए। तो सर पैंतालीस दिन का आपको बताना है पॉलिसी, पैंतालीस दिन में सेल्स बढ़ेगा तो जवाब यस सर बढ़ेगा। मैनेजर बोलता है कि मुझे सेल्स बढ़ने से मतलब नहीं है, आप बताइए मेरे प्रॉफिट भी बढ़ना चाहिए साथ के साथ। ऐसा नहीं कि आप पांच करोड़ बेच रहे हो और पैंतालीस दिन में आपके दस, दस करोड़ रुपए कर देते हो सेल, और पता चला यहां पे कमा रहा था मैं पांच लाख रुपए और यहां कमा रहा हूं मैं चार लाख रुपए। हो सकता है ना बैड डेट ज्यादा हो जाएगा तो होगा। तो ऑनर बोलता है भाई तुम हमें ऐसी पॉलिसी बताओ, ऐसा प्लान लेके आओ, हम देखेंगे कि हम अपना सेल बढ़ाना चाहते हैं और सेल बढ़ाने के साथ साथ क्या बढ़ना चाहिए। अगर सेल बढ़ गया, प्रॉफिट घट गया, तो हम मैनेजर आपका प्लान को क्या कर देंगे, रिजेक्ट, और नौकरी से भी निकाल देंगे। तो अब क्या है हमारे इस चैप्टर में क्या सीखना है कि जो उधार पैसे हम देंगे ना उसका टेन्योर तीस दिन के हिसाब से, पैंतालीस दिन के हिसाब से, साठ दिन के हिसाब से और मान लेते हैं नब्बे दिन के हिसाब से, इन सभी के आपको सेल दे देगा, इन सभी के आपको खर्चे दे देगा और बोला जाएगा कौन सा प्लान बेस्ट है, तो जिसका प्रॉफिट ज्यादा वो प्लान बेस्ट है। सिंपल सी बात है, जिसका प्रॉफिट ज्यादा वो प्लान बेस्ट है। लेकिन सर जब हम सेल्स करते हैं ना, ध्यान दीजिएगा, समझिएगा बातों को, फिर फॉर्मेट करेंगे तो सारी चीजें आपको लगेगा ये चीज सीखी सिखाई है। जब सेल्स करते हैं ना तो इसके ऊपर हमारा कॉस्टिंग आता है। कॉस्टिंग क्या आता है, आप रॉ मटेरियल अभी डब्ल्यू I P करके आए होंगे, वो सारा कॉस्टिंग आएगा ना आपका। आपने सौ रुपए का सामान बेचा लेकिन खर्चा तो उस पर अस्सी है ना, अस्सी रुपए आप अगर तीस दिन के लिए उधार दे रहे हैं तो एक तरीके से आपका अस्सी रुपए तीस दिन के लिए ब्लॉक होने वाला है, यही होगा। अगर यही अस्सी रुपए आप एफडी करवा दे तीस दिन के लिए बैंक में, पैसा मिलेगा।
मान लेते हैं अस्सी रुपए पे आपको दस परसेंट मिलता तीस दिन के लिए, तो आठ रुपए का आपका अल्टीमेटली नुकसान हो रहा है। हो रहा है नहीं हो रहा? अगर आप उधार माल नहीं बेचते तो कहां पैसा जमा होता आपका? बैंक में। और बैंक से कितना मिलता? अस्सी का अट्ठासी मिलने वाला था, एट्टी का एटी एट। तो आप ध्यान से सोचिए, ये वाला एक है अपॉर्चुनिटी कॉस्ट, ये वो कॉस्ट है जो कि आप गवा रहे हो, जिसके तरफ साधारण इंसान ध्यान नहीं देता। एफएम में जब हम आगे चैप्टर करेंगे ना, तो जो चीजें हमारे मिल सकता था वो नहीं मिला, वो भी लॉस है, कंसीडर करो। यानी ये आठ रुपए मुझे मिल सकते थे, नहीं मिले। इसका मतलब सर मेरा जो बोलोगे ना सर अस्सी रुपए कॉस्ट है, मैं बोलूंगा अस्सी नहीं है भाई साहब, अठासी है। अब सच्चा प्रॉफिट निकालो आप, सौ में से अठासी माइनस करो, आपका प्रॉफिट कितना है? साधारण इंसान बोलेगा प्रॉफिट कितना है, लेकिन financial management में इस पे नहीं चलता, हमें सारे कॉस्ट के फैक्टर देखने पड़ते हैं, समझ रहे हो? यानी सर हम अब मोटी मोटी बात करें तो हमें कुछ टाइम प्लान करना होगा सेल्स से रिलेटेड, उसके बाद हमारा जो डेटर होता है, जो कॉस्ट फंसता है, उस कॉस्ट के ऊपर कितना लॉस होता है वो भी देख के चलना होगा। जो डेटर को उधार माल बेचा बेड डेट्स होगा वो भी देखना होगा, हम रिकवरी एजेंट रखेंगे वो भी देखना होगा। तो हमारे कुछ खर्चे हैं वो सब लेके चलेंगे। तो आइए हम देखते हैं कैसे करना है क्वेश्चन को। फॉर्मेट देखिए पहले आप, फॉर्मेट से और ज़्यादा क्लियरिटी आ जाएगा। फॉर्मेट बड़ा सिंपल और आसान सा फॉर्मेट है। हर किताब में, क्योंकि भाई रेगुलर कॉलेज के भी बच्चे हैं, नॉन कॉलेज के भी बच्चे हैं, तो लाइब्रेरी से बुक वगैरह हर किताब में इसका सॉल्यूशन करने का तरीका अपना होता है। मैंने सॉल्यूशन अपने तरीके से किया हुआ है, लेकिन आंसर, डिसीजन और कंक्लूजन हर किताब में जो मेरा है वही हर किताब में रहने वाला है, ठीक है ना। कुछ क्योंकि देखो financial management के अंदर डेबिट क्रेडिट अभी तक करा है कहीं? थोड़ा याद करो, इतने सारे क्वेश्चन में नहीं होता। और जो हम मैं फॉर्मेट डिजाइन भी कर रहा हूँ ना, वो हमारे ऐसे फॉर्मेट्स हैं जिसे आपको किसी क्वेश्चन को एक स्ट्रक्चर वे में करने का बस मिल जाए। और ऐसा कोई नहीं है कि ये कॉलम खींचो, कोई नहीं बोलता, बस यहाँ पे फैसला बताओ कि ये चीज़ें पूछा, ये कितना आ रहा है। उसको स्ट्रक्चर करने के लिए मैं थोड़े बहुत फॉर्मेट बना देता हूँ जिससे कि थोड़ा आसानी हो जाए, ठीक है। सबसे पहले हम रखेंगे सर यहाँ पे सेल्स।
ध्यान दीजिएगा, सेल्स, सेल्स में से माइनस कर देंगे वेरिएबल कॉस्ट, वीसी लिख रहा हूं मैं। जब वीसी माइनस करते हैं तो क्या निकल के आता है? कंट्रीब्यूशन, लेकिन अभी कंट्रीब्यूशन नहीं लिख रहे हैं हम। माइनस कर देंगे एफसी, तो बताइए क्या निकलेगा? ईबीआईटी, जिसको मैं बोल सकता हूं प्रॉफिट बिफोर टैक्स, या आपने ईबीआईटी अगर बोला है तो मैं ईबीआईटी ले लेता हूं। ये आपका प्रॉफिट है। अब इस प्रॉफिट में से भी कुछ खर्चे माइनस होने चाहिए। सर कौन कौन से खर्चे माइनस होना चाहिए? एक जो आपका एफडी का लॉस है, सर एफडी का लॉस मैंने बताया था ना, अगर इस पैसे को एफडी करवाता अपॉर्चुनिटी कॉस्ट तो उसका। नंबर दो सर बैड डेट्स का लॉस हो गया। नंबर तीन सर रिकवरी एजेंट को जो पैसे अगर दे रहे हैं। नंबर चार सर लॉक बॉक्स अगर आपने कोई लगाया है तो उसका खर्चा। ये सारे खर्चे हैं, तब जाके आप एक्चुअल बिजनेस के प्रॉफिट पे पहुंच पाओगे, है ना। ये तो प्रॉफिट, अभी भी इसमें से बहुत सारे खर्चे माइनस होना है। तो सबसे पहले मैं कहूंगा जो एफडी पे हमारा इंटरेस्ट माइनस हो रहा है, लॉस माइनस हो रहा है, उसकी बात करें। और हमेशा याद रखना, ये सेल्स जो दे रखा है ना, आपसे पूछा जाएगा क्रेडिट पीरियड आप कितने दिन के लिए बताओ, तीस दिन के लिए। तो मैं तीस दिन के लिए बता के चल रहा हूं। और ये सारे सेल्स वगैरह डेटर वगैरह जो दे रखा होगा ये पूरे साल भर का होगा। ये कितने टाइम का होगा? साल भर का। हम सबसे पहले क्या करेंगे, हमारा जो लॉस होगा, मेरे का मुझे ध्यान से बताना, सेल्स होता है तब मेरा आसान हो जाएगा थोड़ा काम। कॉस्ट प्लस में, सॉरी वेरिएबल कॉस्ट लिख देते हैं इसको, fix cost plus variable cost plus, यही होता है ना sale, sales fix cost plus variable cost plus profit, पहले भी लीवरेज में देखा था। अब मेरे पॉकेट से जो पैसा ब्लॉकेज होगा, क्या प्रॉफिट भी ब्लॉकेज होगा? अगर मैं सौ रुपए का सामान बेचता हूं ना, तो साठ रुपए ये है, बीस रुपए ये है और बीस रुपए ये है। आप मुझे बताइए मेरा कितना एक्चुअल पैसा फंसा है सौ रुपए के सामान को बेचने में, कितना पैसा फंसा है? जवाब है आपका सर एट्टी, और वो भी एट्टी कौन सा है? ये दोनों, यही पैसा फंसा है ना मेरा। प्रॉफिट कैसे बोल सकते हो मेरा फंस गया, प्रॉफिट तो कमाया ही नहीं अभी, ये पैसा फंसा है। यानी आपका जो नुकसान होने वाला है वो इसके ऊपर लॉस होगा इंटरेस्ट का। यानी मैं कह सकता हूं sir total cost is equal to F C plus में वी सी, यही सीखा इकोनॉमिक्स में। यानी आपका जो कॉस्ट होता है उसके ऊपर ब्याज का नुकसान होता है। और जो कॉस्ट अगर साल का दे दिया, मैंने बोला भैया मेरा कॉस्ट जो है ना वो एक साल का है ये, अब तीस दिन का बताओ, तो तीस दिन में क्या करोगे, डिवाइडेड बाय तीन सौ पैंसठ, यही तो करोगे। मैंने बोला बारह हजार रुपए एक साल में मेरा कॉस्ट रहता है, आप तीस दिन में बताओ कितना कॉस्ट होगा, तो आप क्या करोगे, बारह हजार या एक महीने का, तो बारह हजार डिवाइडेड बाय बारह मल्टीप्लाई बाय वन, तो ऐसे निकल के आएगा कि आपका कितना पैसा फंसा है। ये फॉर्मूला बताता है कि आपका तीस दिन में कितना पैसा आपका फंसा हुआ है, ये बताएगा ये फॉर्मूला। तो सर मुझे इसमें से माइनस तो वो इंटरेस्ट करना है, तो सबसे पहले हमें यहाँ पे निकालना पड़ेगा आ, इन्वेस्ट या कॉस्ट ऑफ डेटर, हम कह लें कॉस्ट ऑफ डेटर कह लो या टोटल कॉस्ट कह लो, सिंपल सी बात है, या सिर्फ कॉस्ट कह लो। आप कैसे निकालोगे सर, कॉस्ट डिवाइडेड बाय, अगर आप मंथ में चल रहे हो, डेज में चल रहे हो तीन सौ पैंसठ, मंथ में चल रहे हो बारह, डेज में चल रहे हो तो आप डेज लिखिए, और मंथ में चल रहा है तो किससे मल्टीप्लाई करिए, मंथ। मैं यहाँ कुछ नाम भी लिख देता हूँ, आप ध्यान दीजिएगा। इसको मैंने नाम दे दिया ए पार्ट, ठीक है, ये भी चल रहा है। अब यहाँ माइनस कर देंगे B part, B part interest, interest, interest किस पे निकलेगा सर, आपको पता है कि आपका टोटल कॉस्ट ये है, यानी टोटल कॉस्ट मान लेते हैं हमारा बी है, इसको सी मान लेते हैं। तो इंटरेस्ट कैसे निकालोगे, बी इनटू में रेट है ना, जो भी कॉस्ट आ गया ये, समझ रहे हो। देखो बहुत सिंपल सी चीज है, इसे ज्यादा सोचने से मुश्किल हो जाएगा, इसलिए ध्यान से समझो, बस ज्यादा इस पे कॉम्प्लिकेटेड मत करना। जी मैंने इतना कमाया, इतना पैसा मेरा फंस गया जो मैं बोल रहा था बैंक में एफडी है, और ये और क्या हो सकता है, डी पार्ट मान लो, डी पार्ट और क्या हो सकता है आपका, बैड डेट्स हो सकता है, और सर क्या हो सकता है, कस्टमर का डिस्काउंट हो सकता है। ये सब क्या है, इनकम या खर्चे। इसके बाद हम जब माइनस कर देंगे ए में से, या इसका टोटल ले, या टोटल लेके क्यों कॉम्प्लिकेटेड करें, ऐसा कोई रूल थोड़ी है, इस सबको माइनस कर दो तो यहां आ जाएगा हमारा, बात है, यही है फॉर्मूला, फॉर्मूला कहना फॉर्मेट, फोर करोड़, ठीक है, यही है हमारा फॉर्मेट। फॉर्मेट देखिए आसान है, पहले क्या रखोगे, सेल्स, सेल्स के बाद वेरिएबल, फिक्स कॉस्ट, और वेरिएबल और फिक्स को जोड़ देंगे तो क्या निकल के आएगा, टोटल कॉस्ट। और टोटल कॉस्ट पे हमारा पता करना है कि कितना पैसा डेटर पे फंस रहा है, और ये हमेशा साल का होगा तो हम साल का लेके चलेंगे, यहाँ पे कितने दिन के लिए हमें निकालना है। उसके बाद ये सारे खर्चे हो भी सकते हैं और नहीं भी हो सकते, क्वेश्चन पे डिपेंड करता है।
आपसे एग्जामिनर पूछ सकता है कि आप जैसे ही सेल कर रहे हो तीस दिन में, आपका सेल साठ दिन में डबल हो जाएगा, डेटर पहले पांच परसेंट सात परसेंट हो जाएगा। बताइए हम इस प्रपोजल को एक्सेप्ट करें नहीं करें? सारा कैलकुलेट करेंगे, देखेंगे यहाँ कितना और अब कितना कमा रहे हैं, जिसका ज्यादा प्रॉफिट, अगर अगला प्रपोजल का ज्यादा प्रॉफिट आ रहा होगा तो एक्सेप्टेड, अदरवाइज रिजेक्टेड। ये आपको लिखना पड़ेगा आंसर में कि हमारा बेस्ट प्रपोजल ये है। क्लियर है यहाँ तक? कोई दिक्कत बताइए। एक क्वेश्चन देख लेते हैं, ज्यादा क्लियर हो जाएगा। चलिए, बहुत सिंपल सा, शायद ये क्वेश्चन जिसने कर रखा होगा उसको पता होगा, बाकी मैं शुरू से ही करा रहा हूं। पहले क्वेश्चन पढ़ लेते हैं। क्या कहता है, GHI limited considering making its present credit policy आपका restricted the company has to current annual sales. अभी कंपनी का सेल कितना है पूरे साल का ही है annual. It is expected that implementation of the propose credit policy. Credit policy का मतलब होता है उधार देने का समय सीमा, उधार देने का टाइम, credit policy, क्रेडिट का मतलब उधार। तो अगर हमारा एक प्रपोज credit policy आया, would be decrease annual sales आपका, अगर हमारा क्रेडिट टाइम का देखा जाए, अभी आगे भी पढ़ेंगे, पहले जी साठ लाख का सेल करते थे, अब बोल रहा है अड़तालीस लाख का हो जाएगा। एवरेज कलेक्शन डिक्रीज फ्रॉम, पहले साठ दिन का था, अब कितने दिन का कर रहे हैं? पहले साठ दिन का हम आपको उधार देते थे तो सेल कितने का था, अब पैंतालीस दिन का जैसे उधार देना चालू किया तो सेल कितना हो गया साल का, ठीक है ना, अड़तालीस लाख।
The sales price of the product 40, variable cost involve in the manufacturing of product 30, volume आपका द वॉल्यूम 15,000 यूनिट एवरेज कॉस्ट 34। आपको इसने एवरेज कॉस्ट भी दे दिया कि 34 होगा। 34 एवरेज कॉस्ट का मतलब सर टोटल कॉस्ट बता रहा है आपको। कॉस्ट का मतलब क्या है? फिक्स कॉस्ट प्लस में वेरिएबल कॉस्ट आपको बताया जा रहा है। तो चौंतीस रुपए, तो यानी चार रुपए मोटा मोटा अंदाजा लगाया जाए तो फिक्स कॉस्ट है यहाँ पे, है ना। हम अभी देख लेंगे। Assume a year come, assume a year companies 360 days, मान लो कि साल में तीन सौ सैंतीस, तीन सौ साठ दिन होते हैं, छियासठ या पैंसठ नहीं है। Give advice whether the propose restricted credit policy implement if firm required rate of return 25। Sir ये क्या है required rate of return? FD वाला, कितना हमारा रिटर्न होना चाहिए कहीं पैसा लगाएँगे तो। तो क्वेश्चन समझ में आया कुछ? मैं साधारण शब्दों में और एकदम सिंपल वर्ड में बताऊँ, क्वेश्चन कहता है भाई 60 दिन का उधारी माल बेचते हैं, अब 45 दिन का करने जा रहे हैं, किसी ने मुझे बताया है, अब आप बताइए 45 दिन में रहें या 60 दिन ही बेहतर था? तो हम बेहतर उसी को बताएँगे जिसका प्रॉफिट क्या आएगा, सबसे ज्यादा आएगा। वेरी सिंपल सी बात है, ठीक है ना। तो चलिए सबसे ज्यादा प्रॉफिट किसका होता है समझते हैं। क्वेश्चन समझ में आ गया आपको? देखो अगर क्वेश्चन समझ में नहीं आया तो मेरा बोलने का कोई फायदा नहीं है। इसका मतलब सर हम जाने वाले हैं 60 से 45 पे, ये रहेगा और ये रहेगा, ठीक है, और ऊपर लिख दो credit policy. सबसे पहले ले लेते हैं सेल्स सर 60 दिन में, और यहां पे 48। क्वेश्चन ने कह दिया है ऑन द वॉल्यूम 15,000 यूनिट, और ऊपर क्वेश्चन में बता भी रहा है आपको कि सेल कितने रुपए का, आपका 40 का, तो आप यूनिट निकाल सकते हो सर। यूनिट सोल्ड पता है कितना कर रहे हो, 60 लाख डिवाइडेड बाय 40, मतलब क्यों यूनिट निकाल रहे हैं अभी समझाऊंगा, बताओ। एक जीरो से एक से डेढ़ लाख, वही क्वेश्चन में यहां कह रहा था, ये वाली लाइन डेढ़ लाख वही बोल रहा है। अगर यूनिट हमारा हो जाए घट के 45 दिन का तो सर सेल्स हो जाएगा 48 लाख का और 40 का ही रहने वाला है, तो यूनिट कितने हो जाएंगे सर? एक लाख बीस हजार यूनिट करने वाले। सर यहां पे वेरिएबल कॉस्ट इसलिए करा मैंने, वेरिएबल कॉस्ट कैसे निकालेंगे? Unit multiply by VC rate, VC मतलब वेरिएबल कॉस्ट का रेट। सर वेरिएबल कॉस्ट का रेट अगर हम देखें तो पहले केस में यानी 60 डेज के केस में, मैं वैसे बहुत डिटेल लिख रहा हूं, वैसे आपको पता चल गया होगा, होगा क्या, डेढ़ लाख गुणा में चालीस, चालीस नहीं तीस, और 45 डेज के केस में 1.2 लाख। अब माइनस करते हैं fix cost. Sir fix cost question में कहीं नहीं है, लेकिन ये पता है कि आपको टोटल कॉस्ट क्वेश्चन ने चिल्ला चिल्ला के बोल दिया है 34, और हमेशा याद रखना फिक्स कॉस्ट डिटरमाइन हमेशा होता है 100% कैपेसिटी पे, तो इसका 100% कैपेसिटी जो है ना वो माना जाएगा। क्वेश्चन ने बोल दिया है कि आपको कैपेसिटी 15,000 वॉल्यूम के हिसाब से लेके चलना है, तो आपका वेरिएबल कॉस्ट इसमें से माइनस कर दो 30, तो बचे कितने, 4, और आपको 1.5 लाख, 15,000 मैंने बोल दिया डेढ़ के हिसाब से, तो एफसी क्या आएगा, 1.5 लाख इंटू में 4, 6 लाख। और फिक्स कॉस्ट सर वो कॉस्ट होता है जो कि यूनिट बढ़ने या घटने पे अपना वैल्यू नहीं बदलता, यानी अगर यहां पे मैं बोलूं तो सर ये होगा 6 लाख, और सर यहां बोलूं तो भी 6 लाख, अगर और भी घट जाता तब भी कितना रहने वाला था, 6 लाख। फिक्स कॉस्ट का तो यही नेचर है। कुछ बच्चों के माइंड में क्वेश्चन हो सकता है कि सर आपने बारह एक लाख बीस हजार मल्टीप्लाई 4 करके क्यों नहीं निकाला, तो फिक्स कॉस्ट हमेशा मैक्सिमम कैपेसिटी पे निकाला जाता है, ना कि लोएस्ट कैपेसिटी पे निकाला जाता है। इसका जवाब ये है, ठीक है ना। दोनों में से मैक्सिमम कैपेसिटी कौन सा है, ये इसके ऊपर निकाला है। कहानी इसमें से दोनों को माइनस कर देंगे, आ जाएगा E B I T. A B E B I T क्या आया, 9 लाख और 6 लाख। चलिए सर 9 लाख और 6 लाख। अब यहां पे निकाल लेते हैं कॉस्ट। तो देखिए दोनों का कॉस्ट अलग अलग है अपना। 60 डेज वाले का कॉस्ट क्या है, 60 डेज वाले का 45 और 6 51 लाख, और 45 डेज वाले का कॉस्ट क्या है, सर छत्तीस और छः बयालीस लाख, ये एक साल का है लेकिन हमारा पैसा फंसा है साठ दिन के लिए ना, तो डिवाइडेड बाई तीन सौ साठ इंटू में साठ, ये पैसा फंसा है कितने दिन के लिए? पैंतालीस दिन, पैंतालीस डिवाइडेड बाय, तो बताइए यहाँ कितना पैसा फंस गया? आठ पचास, पॉइंट में भी आ सकता है तो घबराने की कोई जरूरत नहीं है। ये बताइए
Fifty six two two five double six two five
fifty fifty six two five double zero, कोई दिक्कत? ये कॉस्ट, हाँ हाँ बयालीस लाख है भाई, सही बताओ फिर जी। फॉर्मेट के ऊपर बस credit policy लिखा है और कुछ नहीं लिखना। कितने? अब ना मैंने ये वाला जो पार्ट है ना, ये हमारा इन्वेस्ट इन डेटर है, ठीक है, इन्वेस्ट इन, मेरा इतना पैसा फंसेगा। अब इसके ऊपर बोल रहा है आपका नुकसान जो होगा वो कितना होगा सर? पच्चीस परसेंट। तो अब निकाल लेते हैं क्या है हमारा रिटर्न, रिटर्न या कह लो इंटरेस्ट पच्चीस परसेंट, तो इसका पच्चीस परसेंट निकालोगे आप, दो लाख बारह हजार। सर यहाँ पे निकाल आ रहा हूँ, आठ पचास पे निकाला है हमने, ऐसे पच्चीस परसेंट इसको मैंने लिखा है, तो सेम पाँच पच्चीस पे निकालेंगे कितने? तेरह बारह, ये हो गया खर्चा। और कोई खर्चा है क्या? अब मुझे एक बात बताना, मुझे कुछ डाउट हो रहा है, हमारा खर्चा आठ लाख पचास हजार है डेटर की वजह से या फिर दो लाख बारह हजार पाँच सौ, मतलब टोटल कॉस्ट तो माइनस हो गया। हम अब इसमें से माइनस क्या करें, आठ लाख पचास हजार या दोनों या दो लाख बारह हजार पाँच सौ? आप बोल रहे हो सर ये करो, तो यहाँ भी तो कर दिया फिक्स कॉस्ट वेरिएबल कॉस्ट, तो दो दो बार माइनस करूँगा मैं टोटल कॉस्ट। यहाँ पे आप समझो बात को, मैं वैसे इसको ना क्या करता, कई बुक में करते भी हैं, इसको अलग से वर्किंग नोट में कर देते हैं। मैंने कहा किस क्यों झंझट पालू वर्किंग नोट का यहीं पे कर देते हैं। अब मान लो ये क्या है ए, और ये मान लो बी, और नेट प्रॉफिट देखो, जिन बच्चों का डाउट है मैं आराम से समझा दूँगा। नेट प्रॉफिट देखो, ए माइनस में B. Sir net profit A minus में बी है, बिल्कुल ठीक, तो हम तो ए बी कर लेंगे। अब समझना, कुछ बच्चे कह रहे हैं कि सर इसको क्यों नहीं माइनस किया, ये क्या है कॉस्ट, और कॉस्ट क्या होता है वीसी प्लस एफसी। सर एक बार ऊपर आपने वीसी भी माइनस कर दिया और एफसी भी माइनस कर दिया, तो एक चीज में हम दो दो बार कैसे माइनस कर सकते हैं, समझे बात? तो ये ऑलरेडी माइनस हो चुका है, ये इसलिए निकाला गया ताकि हम इंटरेस्ट निकाल पाए, दैट्स इट। आप चाहो तो इसको यहाँ से उठा के कहीं वर्किंग नोट बना के कर सकते हो, वो आपकी इच्छा है, ठीक है। माइनस करिए, क्या आ गया नौ लाख में से छह सतासी, और अगले का four six eight seven five. भाई जो प्रपोजल लेके आया था उस मैनेजर का प्रपोजल हो जाएगा रिजेक्ट। इसको लिखना है, कंक्लूजन में लिखना है कि propose policy decrease to 45 days should be rejected because profit less than the present policy. ये है प्रेजेंट पॉलिसी, और ये अगला जो होता है ना उसे बोलते हैं प्रपोज पॉलिसी, नेक्स्ट आने वाला पॉलिसी। तो आप खुद देख लो, आपके सामने रिजल्ट है। रिजल्ट क्या है कि पहले छह लाख सतासी हजार का प्रॉफिट था, अब चार लाख अड़सठ सात सौ पचास का प्रॉफिट है, तो हमारा प्रॉफिट घट रहा है। तो हम मैनेजमेंट का जो मैनेजमेंट लेके आया था पॉलिसी, उस पॉलिसी को क्या कर देंगे, बायकॉट, रिजेक्ट कर देंगे। समझ में आया? चलिए बताइए कोई डाउट। रिटर्न कैसे निकाला है? रिटर्न देखिए मैंने यहाँ पे वैसे बना दिया था, फिर भी मैं हाईलाइट कर देता हूँ आपके लिए। ये रिटर्न ऐसे निकाला है, पच्चीस परसेंट दे रखा है क्वेश्चन में, पच्चीस परसेंट दे रखा है क्वेश्चन में, ये रहा इसका सीधा पच्चीस परसेंट ये आया, सेम इसका पच्चीस परसेंट आ जाएगा आपका। पच्चीस परसेंट क्वेश्चन में गिवन है, आप देख सकते हैं। ठीक है विशाखा, कोई डाउट है क्या? बता दीजिए, कोई डाउट है क्या जी? कोई डाउट? चलिए एक बार देख लेते हैं कंक्लूजन कैसे लिखना है, बिल्कुल सेम लिख दीजिएगा आप कंक्लूजन। ये रहा डिसीजन, आपको ऐसे डिसीजन लिखना है। और आप कुछ बच्चे बोलेंगे मैंने पूरा क्वेश्चन किया, डिसीजन लिखना भूल गए, क्या दिक्कत है, आंसर तो ठीक है ना, नंबर नहीं मिलेगा। क्वेश्चन में यही आंसर है, ये वर्किंग नोट है सर, ये आंसर है। तो एफएम के अंदर अब जितने भी चैप्टर होंगे सारे बेसिकली टाइम लगेगा। नहीं नहीं पारस नहीं, पारस ऊपर पड़ता होगा, ऊपर पता करो टेंथ में।
<laughs> रात में भी चश्मे की जरूरत पड़ती है, बताओ। चलिए छोड़िए, एनीवेज तो मैं समझा रहा हूं आपको, मैं आपको ना इंपॉर्टेंस बता रहा हूं कि सर कंक्लूजन लिखना है। क्या कहता है, as per the net profit after charging credit period decrease, so proposal for the decreasing the credit policy में भी, ये लिखना आवश्यक जरूरी है। आपको 75 में से 75 नंबर चाहिए तो लिखने पड़ेंगे ये सब बातें, ठीक है। चलिए नोट करिए, आप नोट कर लीजिए फटाफट इसको।